हलो गुड मॉर्निंग अलो फ्यू सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार मैं विवेक कुमार यूवी कंपिट्सेंस चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों रोजाना की तरह मैं लेकर हाजीरूं डेली कर अंटपिर्स जी के जो कि आपका हिंदी और इंग्लिस लेंग्वेज में अपडेट्स है मेरे प्यारे साथियों आज 24 जनवारी 2019 वार गुरुवार की हम बात करते हैं साथियों डेली कर अंटपिर्स के लिए आपने हमारा चैनल यूवी कंपिटिशन सब्क्राइब नहीं किया है तो यूवी कंपिटिशन चैनल को सब्क्राइब करें और साथी बैल आइकन दबाना ना भूलें जिससे आपको हमारे द्वारा दिये गए अपडेट्स के इसके साथ ही यदि आप राजस्तान जी के और मैकनिकल इंजिनिरिंग पढ़ने के इच्छुक हैं तो उसके लिए अनकेडमी अप पर मुझे फोलो करें अनकेडमी अप पर आपको राजस्तान जी के और मैकनिकल इंजिनिरिंग पढ़ने को मिलेगा और अनकेडमी अप का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इसके साथ करेंट अपडेट्स, रिकूट्मेंट नॉटिस, क्यूज और हेल्प सेंटर के लिए आप यूवी कंपेटिसंस जो की इंस्टाग्राम पेज है वहाँ पर भी आप हमें फोलो कर सकते हैं आईए शुरू करते हैं आज के मुख्य समाचार सबसे पहले बात करते हैं नैशनल न्यूज राष्टे समाचारों की टैन येर आप्टर चब्वीस ग्यारा दे इंडियन नेवी कमांश्ड दे लार्जेस्ट कोस्टल डिफेंस एक्सरसाइज अप दे इंडियन कोस्ट चब्वीस ग्यारा के दस वर्स बाद भारते नोसेना ने भारते तट पर सबसे बड़ा तटियर अच्छा अभ्या सुरू किया है नेक्स्ट, ओमेगा हेल्थ केर मैनेजमेंट सर्विसेज has signed a pact with IIT, AAAI T, Bangalore for advanced use of the latest technology in providing healthcare solutions ओमेगा हेल्थ केर मैनेजमेंट सर्विसेज ने हेल्थ केर समाधान प्रदान करने में नवीनतम तक्निक के उननत उपयोग के लिए ट्रपल आएटी बैंगलोर के साथ एक समझोते पर हस्ताक्षर किये हैं Next, the Jawaharlal Nehru Port Trust, JNPT, India's premier container port got listed among the top 30 container ports globally. As per the latest Leold's report, JNPT notched up 5 supports to be 28th on the list compared to its previous ranking. नवीनतम लड्स रिपोर्ट के अनुसार, भारत का अप्रमु कंटेनर पोर्ट, Jawaharlal Nehru Port Trust, JNPT, Westwick इस्तर पर, सीर्स 30 container बंदरगाओं की सूची में सूची पद्द है. JNPT अपनी पिछली ranking की तुलना में 5 पाइदान उपर 2800 इस्तान पर आ गया है. नेक्स्ट अरुनाचल प्रदेश चीफ मिनिस्टर पेमा खांडू डिकलियर पैका पागा हॉर्ण बिल फेस्टिवल पीपीएचएप एस दे स्टेट फेस्टिवल एट स्युजुवा सा इन इस्ट कमेंग डिस्टिक अरुनाचल प्रदेश. पक्के पैगा पागा हॉर्ण बिल फेस्टिवल पीपीएचएप इस ओनली कंजरवेशन फेस्टिवल और अरुनाचल प्रदेश. अरुनाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेवा खांडू ने पूर्वी कामिंग जिले अरुनाचल प्रदेश के सिजोसा में पक्के पागा हॉर्ण बिल फेस्टिवल पीपीएचएप को राज्य मौत्सो गोसित किया है. पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल PPHF केवल अनुनाचल प्रदेश का संरक्षन तैवार है नेक्स्ट आंद्रा प्रदेश कैबिनेट है डिसाइडेड तो केटर 5% रिजर्वेशन इच फोर कापू कम्यूनिटी एंड दे एकोनोमिकली बैक्वार्ड क्लासेश एबिसीएज अमोंग दे फॉर्वर्ड कास्ट दे कैबिनेट अप्रूर्ड दे डिसीजन ओफ डबलिंग दे वेलफेर पैंसन गिवन अंडर दे एंटी आर भरोसा स्कीम आंद्र प्रदेश कैबिनेट ने कापू समुदाय और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्गों के लिए अगड़ी जातियों में से पांच प्रितिसत आरक्षन को पूरा करने का फैसला किया है कैबिनेट ने एंटी आर भरोसा यूजना के तैत दिये गए कल्यान पैंसन को दोगुना करने के निर्ने को मंजूरी दिये है next the government has constituted a high power committee to monitor the pricing of medicines and healthcare products the committee will be headed by a Niti Aayog Member Health the standing committee on affordable medicines and health products will be recommending body to the National Pharmaceutical Pricing Authority NPPA सरकार ने दवाव और स्वास्ते संबंदी उत्पादों के मुल्य निर्दारन की निकरानी के लिए एक उच्च सक्ती समीति का गठन किया है समीति का नेत्रतो नेति आयोग सदस्य स्वास्ते करेंगे सस्ती दवाव और स्वास्ते उत्पाद उपर इस्ताई समीती राष्टिय ओस्ती मुल्य निर्दारण प्राधिकरण NPPA की सिपारिस करने वाली संस्ता होगी समीती में मुख्य आर्थिक सलाकार और अन्य निती निर्दारण भी सामिल होंगे नेक्स अब आये बात करते हैं अवार्ड पुरुषकारों की दे प्रेसिडेंट अप इंडिया रामनात कोविंद कंफर्म्ड दे प्रदान मंत्री राष्टिय बाल पुरुषकार 2090 अवार्ड वर प्रेजेंटे टो 26 शॉटलिटे अवार्ड इज इंक्लूडिंग वन जोइंट अवार्ड फॉर नैशनल चाइल्ड अवार्ड नाव रिनेम्ड एज बाल सक्ति पुरुषकार अंडर दे कैटेगरी ओपिन वेशन्स, स्कोलेश्टिक, स्पोर्ट्स, आर्ट अंड कल्चर, सोशिल सर्विस और ब्रेवरी भारत के राष्टेपती स्री रामनात कोविंद्र ने राष्टेपती भावन में प्रदान मंत्री राष्टे बाल पुरुषकार 2019 प्रदान किये ये पुरुषकार 26 चैनित विजटाओं को प्रदान किये गए जिसमें नवाचार, सेक्षिक, खेल, कला और संस्कृती, समाज सेवा और बादुरी स्रेणी के तैत राष्टे बाल पुरुषकार जिसे अब बाल सक्ती पुरुषकार का नाम दिया गया है के लिए एक संहित पुरुषकार भी सामिल है. Next, Noted Gujarati Post, Sithansu Yashchandra, has been awarded Sarswati Sammaa, 2070, for his poetry collection in Gujarati Named Vakhar. This is the 27th edition of the prestigious award instituted by K.K.Bidla Foundation. प्रक्षात गुजराती कवी, Sithansu Yashchandra को गुजराती में उनके काव्य संग्रे वकार के लिए 2017 सर्सोती सम्मान से सम्मानित किया गया. यह के K.K.Bidla Foundation द्वारा इस्तापित, सविदान के अन्सूची ए आठ में उल्लखित भासाओं में से किसी भी भासा में पिछले 10 वर्सों के दोरान प्रकासित बारतिय नागरिक के उतकर्ष्ट कार्णी के लिए हर वर्स दिये जाने वाले प्रतिश्टी पुरुषकार का 27 प्रतिश्वा संसक्ण है नेक्स्ट बिजनिस न्यूज युगे पार समाचार सोशल मेडा मेडिया घ्यांट फेस्बुक अनॉंस्ट तट इट विल क्रेट एन इंडिपेंडेंट इंस्टिट फॉर इथिक्स इन आर्टिपिसिल इंडेलिजेंस विद एन इनिसियल इन्वे प्रिम्ता में नितिक्ता के लिए एक सोतनुतर संस्थान बनाएगी नेक्स्ट इंडिया लाइस टेलिकॉम उपरेटर बाइस सब्क्राइबर बेस वोड़ाफोन आइडिया अनॉंस्ट इट इट्स बोर्ड हैद अप्रोड एर राइट्स इसू आप 25,000 करोर रूपीज तो बारत के सबसे बड़े दूर संचार ओपरेटर बोर्ड अपोन आइडिया ने गोश्टना की है कि उसके बोर्ड ने मोजुदा पात्र एक्विटी सेर्धारकों के लिए 25,000 करोड रुपे के अधिकारों के मुद्दे को मंजूरी दे दिया है जो कि नवंबर 2018 में इस्ताफ ट्रिक आज बारत कि अधिकतर एक्विट ए मुदा है शुजर्द एक्वेट एल कौना ALAB strips क्किंदित वेल्ची है जज्जर रम टे ले वार्ड परेटिबाम के सीजर डेटने स्पीक प्रतिबाप प्रतिसपर्दी सूचकांक में भारत एक इस्तान की बढ़त के साथ अस्यवे इस्तान पर आ गया है। लेकिन यह अभी भी बिर्क्स देशों से पीछ है। टाटा कम्मुनिकेसंस और एडेक गुरूप के साथ साज़ेदारी में इन्सीड बिजनेस स्कूल द्वारा वर्ल्ड एकोनोमिक फोरम की वार्सी बैटक के पहले दिन जारी के इस सूची में स्यूजर लेंड सीर्स इस्तान पर बरकरार है। स्पोर्स न्यूज खेल समचार रिशब पंत वाज नेम्ड इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसीड एमर्जिंग प्लेयर ओफ दे इयर फॉलोविंग एन इंप्रेसिव सो इन इंडिया ज फर्स इवर टेस्ट रिजिविन इन ऑस्टेलिया रिशब पंत को ऑस्टेलिया में भारत की पहली टेस्ट रिजीत में सांदार प्रदर्शन के बाद इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल इसी सी का इमर्जिंग प्लेयर ओफ दे इयर चुना गया है। नेक्स्ट मुवम्मद समी बिकम दाप प्रस्ट इंडियन बॉलर तो क्लेम हंड्रेड वन डेक विकेट दूरिंग दे फर्स्ट वन डे यर अगेंस्ट न्यूजिलेंड एट नेपियर समी रिश्ट दे माइल स्टॉन इन हीज 56th मैच विन दे विकेट ओपनर मार्टिन गु बन गये सल्यामी बल्लेबाज मार्टिन गप्तिल का विकेट लेकर समी ने अपने 56 मैच में यह उपलप्दी प्राप्त की है नेक्स्ट लास्ट न्यूज ऑप्ट्यूरीज निधन फॉर्मर इंडियन होकी प्लियर रगबीर सिंग भोला ए टू टाइम ओलंपिक किया होकी खिलाडी रगबीर सिंग भोला का बाण में वर्सकी आयूमें निधन हो गया है कि 2000 में उन्हें होकी में उनकी उपलब्दियों के लिए अरजिन पुरुसकार से संभानित किया गया था तो मेरे प्यारे साथियों यह थे आज के मुक्य समचा जो कि आपके करेंट पेर से थेंक यू सो मच कि धन्यवाद आपका दिन सुगों